Hello guys, welcome back Electric India YouTube channel. आज हम इस video में भारत सरकार के द्वारा मिलने वाली Electric Vehicle पर fame 2 subsidy के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Electric vehicles पर मिलने वाली fame 2 subsidy को भारत सरकार ने 1 अप्रैल 2019 में शुरू किया था, जिसे अब एक्सटेंशन देते हुए 31 मार्च 2024 तक कर दिया है। Electric vehicle खरीदना अब आपकी जेब पर भारी पड़ने वाला है, क्योंकि Electric Vehicle पर मिलने वाली fame 2 subsidy में अब बदलाव होने जा रहा है, जिससे इसका सीधा असर इनकी कीमत पर पड़ेगा, यानी Electric Vehicle की कीमत अब बढ़ जाएगी। भारी उद्योग मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्री ने 21 मई 2023 को एक गजट अधिसूचना जारी की है। उसमें उसने यह बताया है कि fame 2 के तहत मिलने वाली सब्सिडी जो आपको Electric Vehicle पर मिलती है, उसमें 15,000 प्रति किलोवाट पर आर जो पहले मिलती थी, अब उसे 10,000 प्रति किलोवाट पर आर कर दिया गया है। इससे आपके Electric Vehicle की कीमतें बढ़ने वाली हैं। fame 2 subsidy में बदलाव के बाद इसका क्या असर होने वाला है? fame 2 subsidy में होने वाले बदलाव का सीधा असर इनकी कीमत यानी इनके प्राइस पर पड़ेगा, यानी Electric Vehicle का प्राइस अब पहले जैसा नहीं रहेगा। एक अनुमान के अनुसार एक इलेक्ट्रिक टू व्हीलर का प्राइस जो पहले था उससे 25 से 35 यानी चालीस हजार रुपए तक बढ़ सकता है। अगर आपको कोई इलेक्ट्रिक टू व्हीलर पहले 1,10,000 में मिल रहा था तो उसकी कीमत अब लगभग 1,50,000 रुपए तक हो सकती है। fame 2 subsidy सरकार की क्या योजना थी? केंद्र सरकार ने Electric Vehicle की मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए 1 अप्रैल 2019 में faster adoption and manufacturing of electric vehicle यानी fame 2 subsidy की शुरुआत की थी। इस सब्सिडी स्कीम के तहत 10,000 करोड़ के भारी भरकम बजट का भी प्रावधान किया गया था। fame 2 subsidy scheme को Electric Vehicle को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने इसको शुरू किया था ताकि Electric Vehicle पर आपको सब्सिडी मिल सके और इनको बढ़ावा मिल सके। पहले यह 2022 में ख़त्म होने वाली थी, लेकिन इसे अब 2 साल का एक्सटेंशन मिल गया है जो 31 मार्च 2024 को अब खत्म होने वाली है। जून 2021 में इसमें एक बदलाव किया गया था। Electric Vehicle को बढ़ावा देने के लिए जून 2021 में इस पर जो पहले आपको सब्सिडी मिलती थी दस हज़ार रुपये प्रति किलोवाट पर आवर की, तो उसे बढ़ाकर पंद्रह हज़ार रुपये प्रति किलोवाट पर आवर कर दिया गया था। लेकिन अब इस स्कीम को 2024 तक चालू रखना है तो अब इस स्कीम में पहले वाला बदलाव फिर से लागू कर दिया गया है। इस स्कीम की सफलता के बाद ही इस स्कीम को 2024 तक बढ़ा दिया गया है, लेकिन इस पर जो आपको सब्सिडी मिलती है पंद्रह हज़ार रुपये पर किलोवाट पर आवर की, उसे भी कम करके दस हज़ार रुपये पर किलोवाट पर आवर कर दिया गया है। अब बात आती है इस fame 2 subsidy में बदलाव के कारण कौन सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाला है। fame 2 subsidy में बदलाव के बाद जो लंबी रेंज की Electric Scooter आती है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाली हैं। इससे ola इलेक्ट्रिक, एथर, हीरो की अभी जो नई Electric Scooter आई है विडा, वो ओकिनावा जैसे कंपनियां प्रभावित होने वाली हैं। ola इलेक्ट्रिक, एथर, टीवीएस, ओकिनावा, इन पर जो आपको सब्सिडी मिलती है वो पचास साठ हज़ार रुपये तक की अभी आपको सब्सिडी मिल रही है, लेकिन इस योजना पर जो बदलाव आया है उसके बाद वो घटकर आधी हो जाएगी। तो अगर आप भी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो 31 मई 2023 से पहले आप खरीद सकते हैं। इस सब्सिडी स्कीम में जो बदलाव हुआ है वो 1 जून 2023 को लागू हो जाएगा, यानी 1 जून 2023 को या इसके बाद आप जो भी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर खरीदने वाले हैं, जो भी रजिस्टर्ड होगा उसमें जो सब्सिडी मिलती है वो आपकी पहले जैसी हो जाएगी। यानी अब आपको 1 जून 2023 के बाद पंद्रह हज़ार रुपये प्रति किलोवाट पर आवर वाली सब्सिडी स्कीम नहीं मिलेगी। तो आप इससे पहले अपना इलेक्ट्रिक टू व्हीलर लेकर रजिस्टर करवा सकते हैं ताकि आपको स्कीम का बढ़िया फ़ायदा मिल सके, वरना इसके बाद आपको 20, 25, 30, 40, 50 हज़ार रुपये Electric Scooter के हिसाब से ज़्यादा खर्च करने पड़ सकते हैं। तो ऐसे ही electric vehicle से रिलेटेड और न्यूज़ अपडेट के लिए आप हमारे Electric India यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर fame 2 subsidy scheme में आपका कोई सुझाव है, अगर आपकी कुछ क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए go green, go electric, go India. जय हिंद, जय भारत।